हेलो फ्रेंड्स, ये वीडियो के अंदर हम mode mode हमें दिया गया है और दो missing frequency दी गई है, तो उसे कैसे फाइंड करना है वो समझ रहे हैं। सो, हम स्टार्ट करते हैं। अभी सेम वे जैसे प्रीवियस सम में हमने देखा था कि median दे दिया गया था, इसमें हमें mode दे दिया गया है, ठीक है। तो ये mode जो है वो क्लास में चेक कीजिए, 33.5 किसके बीच में आ रहा है, किसके किस क्लास में वो आ रहा है, 0 टू 10 में नहीं, 10 टू 20 में नहीं, 20 टू 30 में नहीं, 30 टू 40 में यस। तो ये हमारा हो गया मॉडल क्लास, राइट। इस तरह से जब ये आंसर दे देंगे median mode में तो डायरेक्ट हमें median class and modal class decide करना है। तो ये हमारा हो गया मॉडल क्लास। अभी जो मॉडल क्लास है वहां पे ये जो वैल्यू है that is F one twenty eight, this is F zero, this is F two. तो इसमें से तीन वैल्यू जो मुझे निकालनी थी वो ऑलरेडी मुझे मिल चुकी है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे कि 33.5 जो है वो 30 टू 40 में आता है, तो ये हमारा मॉडल क्लास हो गया। अभी वैल्यू निकालेंगे, ठीक है। अभी सारी की सारी वैल्यू हमें पता है। L, L is lower limit of modal class, that is 30। L means lower limit of modal class, that is 30। So I will write over here 30। Then C class length 10 में से 0 गया तो 10, so this is 10. F1, F0, F2 that we know, F1 is 28, so I will write over here 28. Then F0 is X and F2 is Y. अभी सेम वे हमें mode का फॉर्मूला लगाना है, इसमें सारी की सारी वैल्यू सब्सटीट्यूट करनी है। Mode की वैल्यू है 33.5, L की वैल्यू है 30, F1 F0 की वैल्यू है 28 and X respectively, so 28 minus X, 2 into bracket F1 that is 28, F0 जो है वो X है, F2 जो है वो Y है। Now this is 10, so ये 30 ये साइड आएगा तो माइनस, here 28 minus x, 28 to the 56 minus x minus y into 10, ये हो जाएगा 3.5, 33.5 में से 30 जाएगा तो 3.5, 28 minus x, this is 56 minus x minus y. अभी फ्रेंड्स ये जो 10 है वो दोनों के साथ है, with this also, with this also, multiply के रिलेशन में, इसके नीचे कुछ नहीं है तो 1 1 ये तीनों तीन के साथ है, बट हमने 10 यहाँ पे ले लिया, सिर्फ पोजीशन 10 की चेंज की है, ठीक है। अभी और सिंप्लीफाई कर रहे हैं, यहाँ पे हो जाएगा 3.5, ठीक है। अभी फ्रेंड्स ये 56 माइनस एक्स माइनस वाई पूरा मल्टीप्लाई में आ गया 3.5 के साथ, और इधर 10 into bracket 28 minus x. अभी 3.5 इंटू 56, अभी मैं पॉइंट में मल्टीप्लिकेशन नहीं दिखा रहा हूं क्योंकि मैंने बहुत से वीडियोस में दिखाया है, अभी आप अपने आप ट्राई कर सकते हो। फिर 3.5 x, then 3.5 y, here 10 into 20 280, 10 into x 10 x. तो अभी ये हो जाएगा Minus three point five x, ये टेन एक्स को ये साइड ले आते हैं तो plus ten x, minus three point five y, ठीक है। अब ये वन नाइन्टी सिक्स को ये साइड ले लेंगे, लाइक टर्म सब एक साथ कर रहे हैं। अभी टेन में से थ्री पॉइंट फाइव जाएगा तो सेवन पॉइंट फाइव। अभी इसमें आपको खास ध्यान रखना है कैसे करना है माइनस, ये लाइक टर्म्स है इसलिए दोनों का माइनस कर सकते हैं, इसमें वाई हो गया तो ये नहीं कर सकते। टेन पॉइंट जीरो में से थ्री पॉइंट फाइव, तो ऐसे पॉइंट के नीचे पॉइंट आना चाहिए, ठीक है। It will be ten minus five five, it's nine minus three six, here zero, so it's six point five, right. तो यहाँ पे हम लिख देंगे six point five x minus three point five y is equals to eighty four. अभी फ्रेंड्स ये पॉइंट है, इसकी वजह से कैलकुलेशन टफ होता है। याद करो हमारा chapter number three linear equations in two variable, उसके भी मोर देन सिक्सटी वीडियोस अपलोडेड है। For all methods you can view my videos for the linear equations in two variable, it will give you better idea about this. तो इसमें पॉइंट निकालने के लिए हमें पूरे इक्वेशन को टेन से मल्टीप्लाई करना है। पूरे इक्वेशन को एक ही नंबर से मल्टीप्लाई डिवाइड करो तो आंसर पे कोई इफेक्ट नहीं आता है। अभी आप सोच रहे हो कि मैं अगर ऐसा नहीं करता हूँ या नहीं करती हूँ तो क्या होगा। अगर आप ऐसा नहीं करते हो तो कोई बात नहीं, आंसर पे कोई इफेक्ट नहीं आएगा, सिर्फ आपका कैलकुलेशन कॉम्प्लेक्स रहेगा। अभी पॉइंट निकल जाने से कैलकुलेशन ईजी हो जाता है। देखो six point five into ten sixty five, three point five into ten thirty five, ये एट फोर्टी, ये हमारा हो गया इक्वेशन वन, ठीक है। अभी टोटल ऑब्जर्वेशंस कितने दिए गए, हंड्रेड। अभी फ्रेंड्स ये इन्फॉर्मेशन मैं कहाँ से लाया, क्वेश्चन में से। देखो यहाँ पे दिया गया हंड्रेड, तो ये सबका total seven seven plus twelve plus x plus twenty eight plus y plus nine, ये सबका टोटल हो रहा है हंड्रेड, तो मैंने लिख दिया। अभी इसमें जिसका टोटल मेरे पास है वो मैंने कर दिया seven twelve twenty eight nine, ये तीनों, ये चारों चार का टोटल मैंने कर दिया। अभी ये फिफ्टी सिक्स ये साइड आ गया, तो ये मुझे दूसरा इक्वेशन मिल गया। अभी ये जो इक्वेशन मिल गए उसको हम एलिमिनेशन मेथड, चैप्टर थ्री में जो जो मेथड मैंने की है, सब्सटीट्यूशन मेथड, राइट, पर मेरी फेवरेट एलिमिनेशन है, मैं एलिमिनेशन से कर रहा हूँ। एलिमिनेशन में क्या करना है, इक्वेशन वन को, इस इक्वेशन वन, इक्वेशन वन को इक्वेशन टू के एक्स के कोएफिशिएंट से मल्टीप्लाई करना है, दैट इज वन। तो ये पूरे इक्वेशन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे एंड ये पूरे इक्वेशन को इक्वेशन टू को इक्वेशन वन के एक्स के कोएफिशिएंट्स, यानी इसको हम 65 से करेंगे, 65 into x, sixty five into y, like that, ठीक है। तो अभी इक्वेशन को वन से 65 से, तो ये सेम रहेगा पहला वाला, दूसरे में 65x, 65y and this is two eight six zero, multiply, सबकी साइन चेंज, क्या कैंसिल आउट हो जाएगा, 65x, 65x cancel. अभी ये साइन प्लस है ही नहीं, ये माइनस हो गया, minus minus plus, sixty five plus thirty five hundred, जैसे कि ये प्लस है ही नहीं ऐसा सोच के करना है। इसमें माइनस होगा क्योंकि ये माइनस है, ऊपर कुछ साइन नहीं है तो प्लस, और बिगर नंबर साइन। अभी ये हंड्रेड डिवाइड में चला जाएगा, ठीक है, zero zero cancel, two zero two divide by ten, that is twenty point two y की वैल्यू मिल गई। अभी इसे हम यहाँ पे रख देंगे x plus y is equal to forty four में, twenty point two, twenty point two वो साइड जाएगा तो minus, that is twenty three point eight. So this is how अगर mode पे से आपको missing frequency फाइंड करनी है तो भी फ्रेंड्स आप इजीली कर सकते हो। Thank you so much for watching my video. See you in the next video.